नमस्कार, VKBNews की इस खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटील ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी एक प्रयोग कर रहे हैं ताकि उन्हें सोने की जरूरत ही न पड़े और वो देश हित के लिए अनवरत 24 घंटे काम कर सके। तो सीएम उद्धव ठाकरे ने शिवसैनिकों से बीजेपी के खिलाफ बीजेपी की तरह ही मोर्चाबंदी करने को कहा है। उन्होंने हिंदुत्व के मुद्दे पर बीजेपी को घेरने के लिए शिवसैनिकों को लाइन ऑफ एक्शन भी दिया है। इसी बीच प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कोरोना संक्रमण को लेकर कहा है कि हमें केंद्र सरकार से अलर्ट रहने के लिए एक पत्र मिला है, उस पर हम अमल कर रहे हैं। वहीं सीआईयू की जांच में ये सनसनीखेज जानकारी सामने आई है कि आंगड़िया उगाही केस में वांटेड डीसीपी सौरभ त्रिपाठी हवाला नेटवर्क का इस्तेमाल करते थे। उधर पुणे के नरसे से चौंकाने वाली जानकारी सामने आ रही है। एक 15 वर्षीय नाबालिग लड़की के साथ पास में रहने वाले व्यक्ति ने बलात्कार किया है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा जोश में होते हैं, कभी थके हारे नहीं दिखाई देते। उन्होंने खुद एक बार कहा था कि जनता का सेवक होने के नाते आराम करने की सोच भी नहीं रखता, काम में विश्वास रखता हूँ। अब महाराष्ट्र बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटील ने कहा है कि प्रधानमंत्री दिन में महज दो घंटे ही सोते हैं और 22 घंटे देश के लिए काम करते हैं। पाटिल ने दावा किया कि प्रधानमंत्री एक प्रयोग कर रहे हैं ताकि उन्हें सोने की जरूरत ही न पड़े और वो देश हित के लिए अनवरत 24 घंटे काम कर सके। पाटिल ने नरेंद्र मोदी से जुड़ा ये बयान कोल्हापुर जिले में दिया था। वे कोल्हापुर उत्तर विधानसभा के उपचुनाव में बीजेपी कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। पाटिल ने कहा कि प्रधानमंत्री फिलहाल नींद रोकने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वे 24 घंटे जागकर देश हित के काम कर सके। प्रधानमंत्री अपना एक भी मिनट बर्बाद नहीं करते हैं। उनके पास देश की तमाम राजनीतिक पार्टियों में होने वाली हर हलचल की जानकारी रहती है। वो एक कार्यकुशल व्यक्ति है। याद रहे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुछ साल पहले एक इंटरव्यू में ये बात कही थी कि वो दिन में चार घंटे सोते हैं। ये इंटरव्यू जाने माने फिल्म अभिनेता अक्षय कुमार ने साल 2019 में लिया था। इस दौरान उन्होंने तमाम सवालों में से एक सवाल ये भी पूछा था। उनके सवाल के जवाब में पीएम ने कहा था कि वे दिन में महज तीन से चार घंटे ही सोते हैं। शिवसेना को ये समझ में आ गया है कि बीजेपी उसे हिंदुत्व के मुद्दे पर घेरने का ब्लूप्रिंट बनाकर काम कर रही है। यही कारण है कि एमआईएम के महाविकास आघाड़ी गठबंधन से जुड़ने के ऑफर को ठुकराते हुए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने साफ-साफ कहा है कि ये तो बीजेपी का षड्यंत्र है। उन्होंने हिंदुत्व के मुद्दे पर बीजेपी को घेरने के लिए शिवसैनिकों को लाइन ऑफ एक्शन भी दिया है। उद्धव ने शिवसैनिकों से बीजेपी के खिलाफ बीजेपी की तरह ही मोर्चाबंदी करने को कहा है। उन्होंने अपने पार्टी के नेताओं से भी बीजेपी के कब्जे वाली लोकसभा सीटों पर फोकस करने को कहा है। साथ ही ये भरोसा भी दिलाया है कि जल्द ही वो महाराष्ट्र के कोने-कोने का दौरा करेंगे।
इसी क्रम में उद्धव ठाकरे ने शिव संपर्क मुहिम शुरू करने का ऐलान किया है। बीजेपी के कब्जे वाली लोकसभा सीटों की पड़ताल के लिए एक सांसद और उसके साथ 12 लोगों की टीम की संरचना की गई है। इस टीम को मजबूत और जिताऊ उम्मीदवार खोजने का जिम्मा सौंपा गया है। युवा और महिलाओं को प्राथमिकता देने की हिदायत भी दी गई है। ठाकरे ने कहा है कि उनके पास इन सीटों के लिए अच्छा नाम आना चाहिए। नए सदस्य बनाने और समर्थकों के नाम मतदाता सूचियों में शामिल कराने का आदेश भी दिया गया है। जानकारों की माने तो 2024 के आने वाले चुनाव में दोनों ही पार्टियां एक दूसरे को जमकर नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें तो आश्चर्य नहीं होना चाहिए। ओमिक्रॉन के वेरिएंट बी ए टू की वजह से यूरोप और एशिया के कुछ हिस्सों में कोविड के मामले बहुत तेजी से बढ़े हैं। जानकार लगातार ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या ये नया वेरिएंट भारत में चौथी कोविड लहर का कारण बन सकता है। इसी बीच प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि हमें केंद्र सरकार से अलर्ट रहने के लिए एक पत्र मिला है, क्योंकि यूरोपीय देशों, दक्षिण कोरिया और चीन में कोविड मामलों में बढ़ोतरी हो रही है। हमारे स्वास्थ्य विभाग ने डीसी को सतर्क रहने और आवश्यक कदम उठाने के लिए एक पत्र जारी किया है। बता दें कि महाराष्ट्र पिछले लहरों के दौरान सबसे अधिक प्रभावित राज्य रहा है, इसलिए अभी भी लोगों से सीओवीआईडी प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए कहा जा रहा है। कुछ दिनों पहले स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर प्रदीप व्यास ने नगर निगम आयुक्तों और जिला कलेक्टरों को एक और संभावित उछाल के बारे में चेतावनी दी है। उन्होंने कहा कि अधिकारियों को ये सुनिश्चित करना चाहिए कि लोग भीड़भाड़ से बचे, सख्त मास्किंग का पालन करें और इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारियों से सतर्क रहे। व्यास ने जिलों से टीकाकरण अभियान में तेजी लाने को भी कहा है। उन्होंने कहा कि सरकार मामलों में वृद्धि पर कड़ी नजर रखे हुए है और जरूरत पड़ने पर आवश्यक कदम उठाएगी। फिलहाल कोरोना को लेकर मंथन जारी है। विशेषज्ञ दो खेमे में बटे नजर आ रहे हैं। कोई अति गंभीर और खतरनाक बता रहा है तो कोई कह रहा है कि बेअसर साबित होगा। आंगड़िया उगाही केस में वांटेड डीसीपी सौरभ त्रिपाठी हवाला नेटवर्क का इस्तेमाल करते थे। सीआईयू की जांच में ये सनसनीखेज जानकारी सामने आई है। सीआईयू ने एक व्यक्ति को लखनऊ में गिरफ्तार किया है, जिस तक हवाला के जरिए रकम पहुंची थी। उसे मुंबई लाया जा रहा है। इसके अलावा एक और भी व्यक्ति की शिनाख्त की गई है, जिस तक डीसीपी त्रिपाठी के निर्देश पर मोटी रकम पहुंचाई गई। उसे सीआईयू गवाह बनाने वाली है। एक सूत्र के अनुसार डीसीपी सौरभ त्रिपाठी के निर्देश पर गिरफ्तार इंस्पेक्टरों में से एक ओम वानगाते आंगड़िया के बिजनेस से जुड़े हुए लोगों से लूटी गई या उगाही से मांगी गई ज्यादातर रकम हवाला के जरिए भिजवाते थे। सौरभ त्रिपाठी कानपुर के मूल निवासी है। लखनऊ में उनके काफी रिश्तेदार हैं, इसीलिए लखनऊ से इस केस में हवाला नेटवर्क का लिंक सामने आना बहुत अहम है। इस केस में अब तक तीन इंस्पेक्टर नितिन कदम, समाधान जामदाड़े और ओम वानगाते गिरफ्तार हो चुके हैं। सौरभ त्रिपाठी ने अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए कोर्ट में अग्रिम जमानत याचिका दायर की है। इस पर 24 मार्च को सुनवाई होनी है। सीआईयू ने पिछली रिमांड एप्लीकेशन में कहा था कि इस केस में गिरफ्तारी तीनों इंस्पेक्टर एलटी मार्ग पुलिस स्टेशन से जुड़े हैं। उगाही के समय इस जोन के डीसीपी सौरभ त्रिपाठी थे। उन्होंने अपने इंस्पेक्टरों को आंगड़िया के बिजनेस से जुड़े लोगों से उगाही करने के मौखिक निर्देश दिए थे।
पुणे स्थित ताड़ीवाला रोड में 11 वर्षीय लड़की के साथ पिता, भाई, चचेरे मामा ने ही बलात्कार किया था। इसका खुलासा हाल ही में हुआ था। अब नरहे से चौंकाने वाली जानकारी सामने आ रही है। एक 15 वर्षीय नाबालिग लड़की के साथ पास में रहने वाले व्यक्ति ने बलात्कार किया है। इस मामले में सिंहगढ़ रोड पुलिस ने एक 30 वर्षीय आरोपी को गिरफ्तार किया है। पुलिस द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार नरहे इलाके में एक 15 वर्षीय लड़की माता पिता के साथ रहती है। नौवीं में पढ़ने वाली इस लड़की को पिता ने ऑनलाइन क्लास के लिए मोबाइल दिया था। आरोपी उनके पड़ोस में रहता है। वो लड़की उसे काका बोलती है। आरोपी ने उसे मोबाइल पर संपर्क किया। उसने लड़की का विश्वास जीता। उसके माता पिता बाहर जाते तो आरोपी जबरदस्ती उसके घर में जाता। सितंबर 2021 में उसने जबरन लड़की का यौन शोषण किया। उसे फोन कर कहा कि इसके बारे में किसी को न बताए, नहीं तो उसके माता पिता और भाई को मार डालेगा। परेशान होकर लड़की ने दो दिन पहले पूरी घटना अपने माता पिता को बता दी। पीड़िता द्वारा पूरी घटना के बारे में जानने के बाद उसके पिता को मानसिक आघात लगा है और वे काम पर नहीं गए, इसलिए इस बारे में जानने के लिए उनका मालिक घर आया। उस समय मालिक को उसने पूरी बात बता दी। उन्होंने लड़की के पिता को ढांढस बंधाया और पुलिस के पास ले गए। सिंहगढ़ रोड पुलिस ने तत्काल एफआईआर दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस उपनिरीक्षक नितिन जाधव मामले की जांच कर रहे हैं।
दुनिया के कई देशों में कोरोना की नई लहर को देखते हुए भारत में भी कोविशील्ड की दो डोज के बीच का अंतर घटाकर आठ सप्ताह करने की सिफारिश की गई है। तो कर्नाटक सरकार ने साफ कर दिया है कि पीयू के सैकड़ों छात्र जिन्होंने हिजाब विवाद में प्रदर्शन किया और अपनी प्रैक्टिकल परीक्षाएं छोड़ दी, उन्हें दूसरा मौका नहीं दिया जाएगा। वहीं चक्रवाती तूफान आसानी की गति को देखते हुए अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के भी कुछ हिस्सों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। उधर अनेक कारणों से कोरोना काल में पढ़ाई पूरा न कर पाने वाले छात्रों के लिए केंद्र सरकार ने विद्यांजलि कार्यक्रम के तहत वॉलंटियर सेवा शुरू करने का फैसला किया है। इसी बीच भारत में एक बार फिर ऐतिहासिक महत्व की उनतीस प्रतिमाएं ऑस्ट्रेलिया से वापस लाई गई है। इसमें भगवान शिव, उनके शिष्य, शक्ति की पूजा, भगवान विष्णु और उनके रूप, जैन परंपरा, चित्र और सजावटी वस्तुएं शामिल है। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
चीन में ओमिक्रॉन की दूसरी लहर बेकाबू होती जा रही है। रविवार को उत्तर पूर्वी इलाकों में भी पाबंदियां लगा दी गई और लाखों आबादी को घर में रहने का फरमान सुना दिया गया। ओमिक्रॉन ने चीन की सारी तैयारियों पर पानी फेरते हुए अब तक का सबसे ज्यादा बड़ा संकट खड़ा कर दिया। वहीं ब्रिटेन, अमेरिका, इजराइल जैसे देशों में कोरोना वैक्सीन की तीन-तीन डोज दी जा चुकी है और अब वहां चौथे डोज की अनुमति दे दी गई है या फिर इसकी तैयारी चल रही है। इस सबको देखते हुए भारत में भी कोविशील्ड की दो डोज के बीच का अंतर घटाकर आठ सप्ताह करने की सिफारिश की गई है। साथ ही सरकार बूस्टर या प्रिकॉशन डोज का दायरा बढ़ाकर इसमें तेजी लाने पर विचार कर रही है। अभी कोविशील्ड की दूसरी खुराक राष्ट्रीय कोविड नाइन्टीन टीकाकरण रणनीति के तहत पहली खुराक के 12 से 16 सप्ताह के बीच दी जाती है। एन ने अभी तक भारत बायोटेक की कोवैक्सीन की खुराक देने की अवधि में कोई बदलाव का सुझाव नहीं दिया है, जिसकी दूसरी खुराक पहली खुराक के 28 दिन बाद दी जाती है। सरकारी सूत्रों ने बताया कि पड़ोसी देश चीन समेत दुनिया के कई देशों में ओमिक्रॉन की ताज़ा लहर के बढ़ते संकट के मद्देनजर वैक्सीन की तीसरी डोज की जरूरत का आकलन किया जा रहा है। सरकार तीसरी यानी बूस्टर डोज के लिए न्यूनतम उम्र भी घटाने की संभावना भी तलाश रही है। कर्नाटक में पीयू के सैकड़ों छात्र जिन्होंने हिजाब विवाद में प्रदर्शन किया और अपनी प्रैक्टिकल परीक्षाएं छोड़ दी, उन्हें दूसरा मौका नहीं दिया जाएगा। फरवरी मार्च में हिजाब विवाद के चक्कर में कई छात्राओं ने प्रैक्टिकल का बहिष्कार किया था। ऐसी छात्राओं को दोबारा परीक्षा देने का मौका दिए जाने के संकेत दिए गए थे, लेकिन सरकार ने उन छात्रों के लिए उस विकल्प को स्पष्ट रूप से खारिज कर दिया। यह प्रैक्टिकल परीक्षाएं बोर्ड एग्जाम का हिस्सा थी। अब परीक्षाएं छोड़ने वाली छात्राओं के भविष्य पर खतरा मंडराने लगा है। प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा मंत्री बीसी नागेश ने बताया कि हम संभावना पर विचार भी कैसे कर सकते हैं। अगर हम हाईकोर्ट के अंतरिम आदेश के बाद भी परीक्षा में हिजाब पहनने की अनुमति नहीं देने के लिए प्रैक्टिकल का बहिष्कार करने वाले छात्रों को अनुमति देते हैं, तो कोई और छात्र किसी अन्य कारण का हवाला देते हुए आएगा और दूसरा मौका मांगेगा। यह असंभव है। पीयू परीक्षा में प्रैक्टिकल में तीस अंक और थ्योरी सत्तर, कुल सौ प्रति पेपर होते हैं। जिन छात्रों ने हिजाब विवाद में प्रैक्टिकल परीक्षाएं छोड़ी है, उन्हें अब पूरे तीस नंबरों का नुकसान होगा। हालांकि जो छात्राएं अपना शैक्षणिक सत्र बचाना चाहती है, वह सत्तर अंकों की लिखित परीक्षा में शामिल हो सकती है और विषय में पास कर सकती है। साल का पहला चक्रवाती तूफान असानी धीरे धीरे तटीय इलाकों की ओर बढ़ रहा है। रविवार को ही तूफान ने अंडमान निकोबार द्वीप समूह में दस्तक दे दी। इसी बीच सोमवार की सुबह भूकंप के झटके भी महसूस किए गए। रिक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता चार दशमलव तीन थी। वहीं रविवार से शुरू हुई तेज बारिश और हवाओं की वजह से अंडमान निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों का जनजीवन प्रभावित हुआ है। चक्रवाती तूफान की तेजी को देखते हुए अंडमान निकोबार में अलर्ट जारी किया गया है और एनडीआरएफ की टीमें तैनात है। मछुआरों को समुद्र में न जाने की सलाह दी गई है। साथ ही अंतर्द्वीपीय जहाज सेवाओं को भी रोक दिया गया है। यहाँ छह राहत शिविर बनाए गए हैं। बताया जा रहा है कि अंडमान के तटीय इलाकों में तेज हवाएं चल रही है। वहीं पोर्ट ब्लेयर में जनजीवन सामान्य है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि चक्रवाती तूफान असानी बांग्लादेश और म्यांमार के तटों की ओर बढ़ सकता है। हालांकि अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के भी कुछ हिस्सों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। चक्रवाती तूफान की वजह से अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पर्यटन गतिविधियां रोक दी गई है। पर्यटकों को सुरक्षित स्थानों पर जाने के लिए कहा गया है। जिन लोगों के घर खाली करवाए गए हैं, उन्हें शिविरों में जगह दी गई है। इसके अलावा खाना, पानी और दवाई की भी उचित व्यवस्था करने के निर्देश दिए गए हैं।
कोविड 19 महामारी के कारण शहरी और ग्रामीण इलाकों में पढ़ाई का काफी नुकसान हुआ है। कमजोर वर्ग के छात्रों के पास ऑनलाइन पढ़ाई के साधन नहीं थे। कई परिवार बेरोजगारी के कारण बच्चों को नहीं पढ़ा पाए, तो कुछ तकनीक से वाकिफ न होने के कारण पिछड़ गए। ऐसे छात्रों की मदद के लिए नई शिक्षा नीति के तहत समग्र और बहुविषयक शिक्षा को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने विद्यांजलि कार्यक्रम के तहत वॉलंटियर सेवा शुरू करने का फैसला किया है। इसके लिए उच्च शिक्षण संस्थानों में 5000 कोचिंग सेंटर भी शुरू किए जाएंगे। यहाँ पर आर्थिक, सामाजिक रूप से कमजोर वर्ग के अलावा अन्य छात्रों को विभिन्न विषयों में निपुण करवाया जाएगा। खास बात यह है कि national education alliance for technology के तहत आर्थिक व सामाजिक रूप से पिछड़े वर्ग के छात्रों के लिए 25% सीटें मुफ्त रखी जाएगी। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के सचिव प्रोफेसर रजनीश जैन की ओर से राज्यों और सभी विश्वविद्यालयों व उच्च शिक्षण संस्थानों को इस विद्यांजलि योजना को आगामी शैक्षणिक सत्र 2022-23 से लागू करने के लिए पत्र लिखा गया है। योजना की गाइडलाइन AICTE के विशेषज्ञों ने तैयार की है। ये योजना यूजीसी रेगुलेशन 2018 के सेक्शन 17 के तहत और यूजीसी रेगुलेशन 2018 में लागू होगी। भारत में एक बार फिर ऐतिहासिक महत्व की 29 प्रतिमाएं ऑस्ट्रेलिया से वापस लाई गई है। इनमें भगवान शिव, उनके शिष्य, शक्ति की पूजा, भगवान विष्णु और उनके रूप, जैन परंपरा, चित्र और सजावटी वस्तुएं शामिल हैं। ये पुरावशेष अलग-अलग समय के हैं, पर सभी 9 से 10 शताब्दी ईस्वी पूर्व के हैं। मुख्य रूप से ये बलुआ पत्थर, संगमरमर, कांस्य, पीतल और कागज पर उकेरी गई मूर्तियां और पेंटिंग है। ये प्राचीन मूर्तियां राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल से है। सोमवार को इनके वापस आने पर प्रधानमंत्री मोदी ने इनका निरीक्षण किया। भारत में पिछले साल में 200 से ज्यादा ऐतिहासिक महत्व की प्राचीन प्रतिमाएं वापस लाई जा चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 फरवरी को मन की बात में भारत की प्राचीन मूर्तियों का जिक्र किया था। उन्होंने बताया था कि इन मूर्तियों को वापस लाना भारत मां के प्रति हमारा दायित्व है। प्रधानमंत्री मोदी ने बताया था कि 2013 तक करीब 13 प्रतिमाएं ही भारत लाई जा सकी थी, लेकिन पिछले 7 साल में 200 से ज्यादा बहुमूल्य प्रतिमाओं को सफलता के साथ भारत वापस लाया जा चुका है। इन मूर्तियों को America, Britain, France, Holland, Canada, Singapore और जर्मनी जैसे देशों से वापस लाया गया है। कुछ समय पहले काशी से चोरी हुई मां अन्नपूर्णा की प्रतिमा वापस लाई गई थी। 10वीं शताब्दी की दुर्लभ नटराज की प्रतिमा भी लंदन से राजस्थान लाई जाएगी। ये मूर्ति बाडौली के प्राचीन घाटेश्वर मंदिर से उन्नीस सौ अट्ठानवे में चोरी हुई थी। अब ये प्रतिमा उसी मंदिर में स्थापित की जा सकती है।
खबर आ रही है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन यूक्रेन से सटे पोलैंड का दौरा करने जा रहे हैं। इसे पुतिन को भड़काने वाला दौरा कहा जा रहा है। तो सच्चाई ये भी सामने आ रही है कि रूसी सैनिक यूक्रेन की जंग में पस्त हो चुके हैं और अब वे घर लौटना चाहते हैं। यहाँ तक कि इसके लिए वे खुद को गोली मारने के लिए भी तैयार है ताकि भगोड़े सैनिक के रूप में उन्हें सजा न दी जा सके। इसी बीच पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान खुद को बचाए रखने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। वहीं कभी अरबों की बात करने वाले अफगानिस्तान के पूर्व वित्त मंत्री खालिद पेंडा परिवार की जीविका चलाने के लिए एक उबेर ड्राइवर का काम कर रहे हैं।
उधर विवेक अग्निहोत्री के निर्देशन में बनी द कश्मीर फाइल्स को अब जर्मनी में रिलीज करने की तैयारी है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध उलझ चुका है। न ही यूक्रेन झुकने को तैयार है और न ही रूसी सेना प्रमुख यूक्रेनी शहरों पर कब्जा कर पा रही है। इस बीच अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन यूक्रेन से सटे पोलैंड का दौरा करने जा रहे हैं। बाइडेन पहले ब्रसेल्स और फिर पोलैंड जाएंगे, जहां वह देश के नेताओं से मुलाकात करेंगे। इस दौरान वह अन्य देशों के साथ बैठक करेंगे और सभी को संबोधित करेंगे कि कैसे मानवीय संकट के समय अमेरिका अपने सहयोगियों की मदद कर रहा है। हालांकि व्हाइट हाउस के अधिकारियों ने पहले कहा था कि बाइडेन की यूक्रेन यात्रा की कोई योजना नहीं है। दूसरी तरफ बाइडेन और नाटो ने बार बार कहा है कि अमेरिका और सैन्य गठबंधन गैर नाटो सदस्य यूक्रेन को हथियार तथा अन्य रक्षा सहायता प्रदान करेंगे। अहम सवाल यह है कि क्या बाइडेन का पोलैंड जाना रूस को जवाब देने की तैयारी है? अमेरिकी राष्ट्रपति का यूक्रेन के पड़ोसी नाटो देश में जाना पुतिन को उकसा भी सकता है। पुतिन नाटो को चेतावनी दे चुकी है कि युद्ध में हस्तक्षेप करने पर उन्हें इतिहास के सबसे भयावह परिणाम भुगतने होंगे। यूक्रेनी राष्ट्रपति जेलेंस्की लगातार नाटो से यूक्रेन को नो फ्लाई जोन घोषित करने की मांग कर रहे हैं, लेकिन नाटो रूस से सीधे टकराना नहीं चाहता। बता दें कि पोलैंड यूक्रेन का पड़ोसी देश है। उसने युद्धग्रस्त देश से पलायन करने वाले 20 लाख से अधिक लोगों को शरण दी है। पोलैंड ने हमेशा नाटो के अपने साथी सदस्यों से यह रक्तपात रोकने के लिए अधिक प्रयास करने की अपील की है। रूस और यूक्रेन के बीच पिछले 26 दिन से युद्ध चल रहा है। ऐसी कई रिपोर्ट्स आई है जो दावा करती है कि रूसी सैनिक अब इस जंग में पस्त हो चुके हैं। निराश सैनिक अब घर लौटना चाहते हैं और इसके लिए वे खुद को गोली मारने के लिए भी तैयार है। एक हालिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि यूक्रेन में पकड़े गए रूसी सैनिक अब अपने लोगों से पुतिन के खिलाफ आवाज़ उठाने की अपील कर रहे हैं। ये सैनिक दुनिया को बता रहे हैं कि कैसे उनके साथियों को सामूहिक कब्रों में दफन किया जा रहा है। इस बीच एक उच्च पदस्थ रूसी सैनिक ने पुतिन को चेतावनी दी कि वह कभी भी यूक्रेन पर कब्जा करने के लिए पर्याप्त सैनिक नहीं भेज पाएंगे। उन्होंने कहा कि पुतिन झूठे और धोखेबाज व्यक्ति है। वह यूक्रेन के शहरों, अस्पतालों और नागरिकों पर बम बरसा रहे हैं। रूस के लोगों, यूक्रेन की जनता बहुत बहादुर है। यूक्रेनी अधिकारियों ने भी दो टूक कहा है कि पुतिन चाहे जितनी सेना यहाँ भेज ले, वह कभी भी इस क्षेत्र पर कब्जा नहीं कर पाएंगे। लोग हमारी आक्रामकता को सदियों तक याद रखेंगे। बता दें कि यूक्रेन पर हमले के बाद रूस में बड़ी संख्या में लोग युद्ध के विरोध में सड़कों पर उतर आए थे। इस दौरान हजारों प्रदर्शनकारियों को गिरफ्तार किया गया था। यूक्रेन में जंग लड़ रहे रूसी सैनिक अब घर लौटना चाहते हैं और इसके लिए उन्हें यूक्रेन के हथियारों की तलाश है। एक रिपोर्ट के मुताबिक वे यूक्रेन की बंदूक से अपने पैर पर खुद गोली मारकर इलाज के बहाने घर वापस लौटने का प्लान बना रहे हैं, क्योंकि युद्ध से भगोड़े सैनिकों के लिए पुतिन की डेथ स्क्वाड तैयार खड़ी है।
पाकिस्तान की नेशनल असेंबली शुक्रवार को संकटग्रस्त प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर विचार करने जा रही है। वहीं इमरान खान अपनी पार्टी के 24 असंतुष्ट सांसदों को मनाने की कोशिशों में लगे हैं, लेकिन धमकी के साथ उन्होंने कहा है कि अगर वे पार्टी में लौट आए तो वह उन्हें दयालु पिता की तरह माफ करने के लिए तैयार है। बता दें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के लगभग सौ सांसदों ने 8 मार्च को नेशनल असेंबली में सचिवालय के समक्ष अविश्वास प्रस्ताव पेश किया, जिसमें आरोप लगाया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नेतृत्व वाली सरकार देश में आर्थिक संकट और बढ़ती मुद्रास्फीति के लिए जिम्मेदार है। इसके बाद नेशनल असेंबली सचिवालय ने एक अधिसूचना जारी कर मुख्य सत्र आयोजित करने का मार्ग प्रशस्त किया, जिसे विपक्ष ने कानून आवश्यकताओं के अनुसार 21 मार्च तक बुलाने की मांग की थी। सत्र शुक्रवार सुबह 11 बजे बुलाया जाएगा और वर्तमान नेशनल असेंबली का इकतालीसवां सत्र होगा। उनहत्तर वर्षीय इमरान खान गठबंधन सरकार का नेतृत्व कर रहे हैं। अगर कुछ सहयोगी दल पाला बदलने का फैसला करते हैं तो उन्हें हटाया जा सकता है। 342 सदस्यीय नेशनल असेंबली में क्रिकेटर से नेता बने खान को हटाने के लिए विपक्ष को एक सौ बहत्तर वोटों की जरूरत है। पीटीआई के सदन में 155 सदस्य है और सरकार में बने रहने के लिए कम से कम एक सौ बहत्तर सांसदों की जरूरत है। पार्टी को कम से कम छह राजनीतिक दलों के 23 सदस्यों का समर्थन प्राप्त है। कहते हैं कि इस दुनिया में सबसे ताकतवर चीज़ समय होती है। किसी इंसान की ज़िंदगी पर उसके अच्छे या खराब समय का ही सबसे ज़्यादा असर होता है। इसे अफगानिस्तान के पूर्व वित्त मंत्री खालिद पयंडा की मौजूदा हालत से अच्छी तरह समझा जा सकता है। कभी अफगानिस्तान के वित्त मंत्री के रूप में खालिद पयंडा ने देश की संसद में छह अरब डॉलर का बजट पेश किया था। अब वे अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में अपने परिवार की जीविका चलाने के लिए एक उबेर ड्राइवर का काम कर रहे हैं। पिछले साल तालिबान के देश पर कब्जा करने से ठीक पहले पेयंडा अफगानिस्तान से भागकर अमेरिका पहुंच गए थे। दरअसल कुछ मुद्दों पर मतभेदों के कारण अफगान राष्ट्रपति अशरफ गनी के साथ पेंडा के साथ संबंध बिगड़ते चले गए और तालिबान के काबुल पर कब्जा करने से एक हफ्ते पहले उन्होंने वित्त मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया। इस डर से कि राष्ट्रपति गनी उनको कैद कर सकते हैं, वह अपने परिवार के साथ रहने के लिए फिर से अमेरिका भाग गए। चार बच्चों के पिता खालिद पेंडा ने कहा कि इस काम में उनके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव किया है। ड्राइवर का काम करने के साथ ही पयंडा जॉर्ज टाउन विश्वविद्यालय में पढ़ाते भी है और कभी-कभी थिंक टैंक की बैठकों में भाषण देते हैं। पयंडा का मानना है कि अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के लिए अमेरिकी सरकार जिम्मेदार है। नब्बे के दशक में कश्मीरी पंडितों के साथ हुए अत्याचार और विस्थापन के दर्द को बयां करती फिल्म द कश्मीर फाइल्स को देश भर में पसंद किया जा रहा है। यह फिल्म दर्शकों को झकझोर रही है। यही वजह है जो बहुत से शहरों में द कश्मीर फाइल्स के शोज हाउसफुल जा रहे हैं। भारत के बाद अब विवेक अग्निहोत्री के निर्देशन में बनी इस फिल्म को जर्मनी में रिलीज किया जाएगा। इसकी जानकारी विवेक अग्निहोत्री ने खुद सोशल मीडिया के जरिए दी है। जब से फिल्म द कश्मीर फाइल्स सिनेमा घरों में रिलीज हुई है, विवेक अग्निहोत्री इस फिल्म से जुड़ी कई पोस्ट सोशल मीडिया पर शेयर करते रहते हैं। वह फैंस को फिल्म से जुड़ी जानकारी भी देते रहते हैं। विवेक अग्निहोत्री ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर फिल्म द कश्मीर फाइल्स के जर्मनी में रिलीज होने की जानकारी दी है। एक सोशल मीडिया यूजर के ट्वीट पर प्रतिक्रिया देते हुए उन्होंने लिखा कि जर्मनी, आपने मुझे सही साबित किया। मुझे विश्वास था कि जर्मनी से ज़्यादा सहानुभूति और सपोर्ट मिलेगा। बहुत सारे जर्मन खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं कि किसी ने उन्हें कश्मीर नरसंहार की सच्चाई नहीं बताई। सोशल मीडिया पर विवेक अग्निहोत्री का यह ट्वीट तेजी से वायरल हो रहा है। उनके फैंस ट्वीट पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। बहरहाल भारत में इस फिल्म ने अब तक के सारे रिकॉर्ड ध्वस्त करते हुए नया मुकाम हासिल किया है। यह फिल्म जल्द ही 200 करोड़ के क्लब में शामिल होने वाली है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।